Hello friends, magical threadz में आपका स्वागत है। आज देखिए हम ये पीकॉक फैदर वाली ड्रेस बनाएंगे। स्पेशली इसे मैंने न्यू ईयर के लिए बनाया है। इसके साथ देखिए मैचिंग मुकुट भी मैंने बनाया है, इसकी वीडियो भी अपलोड हो जाएगी। और इस ड्रेस को देखिए आप किसी भी नंबर में आसानी से बना सकते हैं। बस हमने एक बेसिक घेरा तैयार करना है बिना फ्रंट पोस्ट वाला, और उसके ऊपर आप इस तरह से फैदर लगा सकते हैं। बाकी ये देखिए वीडियो में मैंने ये जो बनाई है, हमने ड्राइंग बनाई है और उसके ऊपर मैंने इस तरह के ये नगों वाली लैस लगाई है। आप अपने हिसाब से भी ड्रेस को डेकोरेट कर सकते हैं। अगर आप इस तरह से नहीं बनाना चाहते तो मार्केट में देखिए इस तरह के पीकॉक के पैच मिलते हैं, तो आप इसे इस तरह से दो रख लें, उसके आगे आप फैदर लगा लें, किसी भी तरह से बना सकते हैं। मैंने ये पाँच नंबर की चोली के बाद बनाई है। देखिए चार, पाँच, छः, सात और दो, तीन नंबर में इसी तरह से आपने घेरा स्टार्ट करना है और बाकी नंबर्स में आपने किस तरह से बनाना है। यहाँ पर देखिए मेरे चैनल पर आप किसी भी ड्रेस को ओपन कर लें और यहाँ पर मोर के ऊपर जाएंगे और यहाँ डिस्क्रिप्शन को चेक करें। यहाँ पर मैंने सभी साइज़ के देखिए बेसिक घेरे के लिंक दिए हैं। यहाँ से देखकर आप किसी भी नंबर का बेसिक घेरा बना लें। और ये चोली के लिंक है, पंद्रह तक की चोली है। और बाद में आप इस तरह से फैदर लगा सकते हैं। वीडियो में मैंने तीन तरह का फैदर बनाना बताया है। एक ये बड़े साइज़ में बड़ी ड्रेसेस के लिए, जैसे दस के बाद ग्यारह, बारह, तेरह उसके लिए, और ये मीडियम साइज़ का फैदर है तो ये मीडियम साइज़ का फैदर ही मैंने यहाँ पर यूज़ किया है। एक मैंने छोटे साइज़ का फैदर भी बनाना बताया है, उसे आप जीरो, एक, दो, तीन में लगा सकते हैं। इस ड्रेस में मैंने छोटे वाले सिर्फ दो फैदर यूज़ किए हैं, बाकी ये सारे मीडियम वाले फैदर हैं। और मैंने इस ड्रेस का डायमीटर देखिए ग्यारह इंच रखा है, सवा ग्यारह इंच इसका डायमीटर है। अगर आपको डायमीटर कम चाहिए तो ये ब्लू वाला एक फ्लैट सर्कल जो है, फ्लैट सर्कल का एक राउंड आप कम बनाएं तो फिर एक इंच आपका डायमीटर कम हो जाएगा। और ग्यारह नंबर का क्रोशिया लिया है थ्री एम एम, और ये मेरी चार प्लाई की वूल है, आप तीन प्लाई की वूल से भी बना सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने देखिए इसके लिए यहाँ पर एक ड्राइंग तैयार की है और इसका मार्क मैंने यहाँ पर लिया है। अगर आप ये ड्राइंग तैयार नहीं कर पाते तो आप मुझे बताना, मैं आपको इजी वे में ये ड्राइंग बनाना बता दूंगी मुकुट वाले वीडियो में। तो फैदर बनाने के लिए देखिए तीन कलर लिए हैं मैंने। ये सेंटर में डार्क ब्लू आएगा, फिर ये स्काई आएगा और फिर ये ग्रीन आएगा। और सेंटर में हमने ये डार्क वाला ब्लू लगाना है, लेकिन ये आपको इसके ऊपर आपको स्टिच दिखेंगे नहीं, तो सेंटर में मैं आपको येलो के ऊपर बता देती हूँ किस तरह से आपने बनाना है। ये डार्क है तो इसके ऊपर आपको चेन प्रॉपरली दिखेगी नहीं। तो यहाँ पर देखिए हमने ये एक चेन बनाई। स्टार्ट हमने किस तरह से करना है, ये एक चेन बनी हमारे पास, ये दो, तीन, चार, पांच चेन लिए हमने।
ये पांच चेन लिए हमने, तो ये शुरू वाली चेन में हम बना स्लिप स्टिच बनाएंगे। फर्स्ट चेन में हमने इस तरह से क्रोशिया को डाल के ये स्टार्ट कर लिया। ये सेंटर में एक होल आ गया छोटा सा हमारे पास, यहाँ पर हम अपना क्रोशे वर्क करेंगे। शुरू में हम देखिए दो चेन बनाएंगे। दो चेन बनाकर हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाना है, इसलिए हमने शुरू में दो चेन लिए हैं। ये जो दो चेन है इसको हम काउंट नहीं करेंगे। इसके बाद धागा लिया, इस तरह से क्रोशिया को डाला। ये देखिए क्रोशिया के ऊपर तीन है फंदे, तीनों को एक साथ निकाल दिया। ये हमारा हाफ डबल क्रोशिया है। पहला हाफ डबल क्रोशिया हम इसी को गिनेंगे, इसको काउंट नहीं करेंगे चेन को। तो ये एक हाफ डबल क्रोशिया, धागा लिया, ये दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात बनाए अभी हमने। ये देखिए धागा साथ साथ काटते जाइए, ये मैंने साथ साथ रखा था। सात, आठ, नौ, दस और ये ग्यारह। इलेवेंथ स्टिच मैंने कंप्लीट नहीं किया। ये वाला सर्कल जो अभी हमने बनाया है येलो से, ये हमने ब्लू से बनाना है इस कलर से। इसके बाद हमने स्काई ब्लू कलर लगाना है। स्टिच हमने कंप्लीट, ये इलेवेंथ स्टिच है, ग्यारहवां, ये हमने स्काई के साथ कंप्लीट करना है इस तरह से। अब इन दोनों धागों को साथ रखेंगे, साथ साथ रखेंगे और साथ साथ काटते जाएंगे। यहाँ तक देखिए ग्यारह हमने हाफ डबल क्रोशिया किए। शुरू में हमने दो चेन भी लिए थे, उस ये अलग से है चेन। तो अब हमने धागा लेकर यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाना है। इस तरह से धागा निकाला, तीन फंदे हैं, पहले दो निकाले, फिर दो से एक किए, तो ये हमारा डबल क्रोशिया है। तो ये एक, इसी जगह हमने ये सेकंड वाला बनाया, दो हो गए, ये तीन हो गए, यहाँ पर हमने डबल क्रोशिया किए, चार, पाँच, पाँच मैंने डबल क्रोशिया किए। देखिए डबल क्रोशिया की हाइट ज़्यादा है और ये इसकी हाइट कम है जो हाफ डबल क्रोशिया है। अब फिर से ये वाले जो धागे हमने साथ रखे थे इनको काट देंगे। साथ साथ काटते जाएंगे तो आपको एडजस्ट नहीं करने पड़ेंगे बाद में। अब देखिए मैंने ये ऊपर चेन देखिए, एक दो तीन चार पाँच, पाँच हमारे ये डबल क्रोशिया हैं। इसके बाद हमने सिंगल क्रोशिया करना है। तो ये जो एक और दो चेन है मैंने बोला था इसको हम काउंट नहीं करेंगे।
देखिए ये एक और दो चेन है, इनको काउंट नहीं करना। ये पहली जो हाफ डबल क्रोशिया की चेन है इसको हमने लिया, इसमें हमने पहला सिंगल क्रोशिया किया। देखिए ये हमारी दो की चेन है, उसके बाद जो हाफ डबल क्रोशिया है पहला, उसकी चेन में हमने सिंगल क्रोशिया किया। ये एक सिंगल क्रोशिया नेक्स्ट चेन में बनाया, दो सिंगल क्रोशिया नेक्स्ट चेन में बनाया, तीन सिंगल क्रोशिया, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस और ये ग्यारहवा हमारा सिंगल क्रोशिया इस चेन में बनना है। तो अब हमने क्या करना है, इसमें बनाएंगे और इसके साथ इस तरह से निकाला हमने। ये ग्यारहवा सिंगल क्रोशिया कंप्लीट नहीं किया, कंप्लीट हमने ग्रीन के साथ मिलाकर करना है। और किस तरह से करना है देखिए, कंप्लीट हम किस तरह से करेंगे। इसमें हमने क्रोशिया हुक डाला है, अब ये हमारी इसके बाद पहली चेन है, इसमें भी साथ ही डाल लेंगे। और ये देखिए इस तरह से तीनों को एक साथ निकाल देंगे, ये चेन और ये दो, इस तरह से कंप्लीट मैंने इसे इस तरह से किया है। देखिए इसमें हमने डाला था, ये हमारा पहला डबल क्रोशिया है, इसकी चेन में साथ में हमने डाल के कंप्लीट किया स्टिच को। तो हमने इसी को पहला पहला हमने स्टिच फिर इसी में बनाना है। फिर से देख लें आप एक बार, ये देखिए ये दो फंदे हैं हमारे जो कंप्लीट नहीं किया, इलेवेंथ स्टिच है। मैं आपको एक, एक बार फिर से दिखाती हूँ। ये देखिए इलेवेंथ जो येलो कलर का सिंगल क्रोशिया है, इसमें हमने इस तरह से सिंगल क्रोशिया बनाना है, लेकिन कंप्लीट नहीं किया। कंप्लीट हम ग्रीन कलर से करेंगे। और ये दो फंदे और ये अगली चेन, ये नेक्स्ट चेन, इसको साथ लेकर इकट्ठा निकाल लेंगे। और ये जो हमारी चेन है, ये वाली चेन है, इसमें हमने बाद में सिंगल क्रोशिया भी बनाना है। तो देखिए किस तरह से हमने कंप्लीट करना है। इसमें क्रोशिया को डाला, ये तीनों को एक साथ निकाल दिया। इसके बाद एक चेन ली, एक चेन लेकर यह देखिए पहला जो डबल क्रोशिया है जिसमें अभी हमने डाला था, यहाँ पर हमने फिर से सिंगल क्रोशिया बनाना है ताकि हमारा स्टिच कम ना हो। तो अब आप काउंट कर लें एक बार जो स्काई हमारे सिंगल क्रोशिया हैं। ये देखिए ये एक, एक, दो, तीन, चार, पाँच इस साइड रहेंगे। उसके बाद देखिए छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, पाँच इस साइड रहेंगे और सेंटर वाला ये सिक्स्थ वाला ग्यारह है। इसके बाद देखिए हमने ये जो पांच हमने डबल क्रोशिया बनाए हैं, ये पांच जो डबल क्रोशिया हैं इनके ऊपर पांच हमने सिंगल क्रोशिया करने हैं। पहले वाले के ऊपर हमने ये ग्रीन स्टिच बना लिया और ये सेकंड वाला जो डबल क्रोशिया है इसकी चेन में बनाएंगे और ये जो दो धागे हैं इनको भी हम साथ में रखेंगे। ये सेकंड सिंगल क्रोशिया, ये थर्ड, फोर्थ और ये फिफ्थ। पांच मैंने सिंगल क्रोशिया बनाए जो हमारे स्काई स्टिच थे उनके ऊपर। ये दोनों धागे साथ ही आप काट लें। तो अब देखिए ये पांच जो हमारे पास स्काई कलर के डबल क्रोशिया थे उनके ऊपर हमने पांच बार बना लिया सिंगल क्रोशिया। ये लास्ट जो हमारा डबल क्रोशिया है उसकी चेन में देखिए हमने बनाया है। तो इतना पहले मैं इस ब्लू कलर से बना लेती हूँ, उसके बाद हम ग्रीन कलर से बनाएंगे। इतना बना के मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये सेम देखिए मैंने ब्लू कलर के साथ बना लिया है। ये पांच हमने यहाँ पर सिंगल क्रोशिया किए थे, तो यहाँ पर ग्रीन कलर के साथ तो पांच मैंने सिंगल क्रोशिया बना लिए यहाँ पर। अब इसके बाद देखिए किस तरह से बनेगा। ये देखिए एक बार आप सिंगल क्रोशिया काउंट कर लें। यहाँ पर देखिए टोटल मेरे पास ग्यारह हैं सिंगल क्रोशिया। ये जो है पांच इस साइड रहेंगे, पांच इस साइड रहेंगे, इस सेंटर में ये सिक्स सिंगल क्रोशिया है ये सेंटर वाला रहेगा। काउंट कर लें। ये हमारा पहला सिंगल क्रोशिया है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह। तो अब इसके बाद देखिए हमने किस तरह से बनाना है। ये वाले जो पांच स्टिच हैं इनको आप अभी काउंट ना करें, यहाँ से काउंट करना स्टार्ट करें जो हम बनाएंगे अभी स्टिच। तो ये यहाँ पर देखिए पहला जो सिंगल क्रोशिया है उसमें हमने एक सिंगल क्रोशिया बनाया। सेकंड वाले स्टिच में हमने दो सिंगल क्रोशिया बनाने हैं, ये एक बनाया एक और। थर्ड वाला जो सिंगल क्रोशिया है इसमें हमने धागा लेकर दो हाफ डबल क्रोशिया बनाने हैं। तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ निकाल दिया। फिर यहाँ पर एक और बनाएंगे, तीन फंदे हैं एक साथ निकाल दिया, दो सिंगल क्रोशिया, दो हाफ डबल क्रोशिया। इसके बाद देखिए धागा लिया, नेक्स्ट स्टिच में हम डबल क्रोशिया करेंगे। ये तीन फंदे हैं, पहले हमने दो निकाले फिर दो निकाले, धागा लिया। यहाँ पर हमने तीन बार बनाना है डबल क्रोशिया, एक बार और बनाएंगे, इसी तरह से दो बार और बनाएंगे। देखिए दो हो गए और ये थर्ड। यहाँ पर देखिए तीन हमने डबल क्रोशिया बनाई हैं, लेकिन तीनों डबल क्रोशिया की हाइट देखिए पहले वाला थोड़ा छोटा है, सेकंड वाला थोड़ा उससे बड़ा, थर्ड वाला थोड़ा उससे भी बड़ा है। इसके बाद देखिए हमने दो बार धागा लिया, यहाँ पर हमने ट्रिपल क्रोशिया बनाना है। देखिए यहाँ पर अब देखिए चार फंदे हैं क्रोशिया के ऊपर, पहले हमने ये दो निकाल लिए, फिर ये दो निकाल दिए और फिर हमने दो निकाल दिए, दो बार धागा लिया। इसी जगह हमने फिर से बनाना है दो बार, दो दो फंदे करके निकालेंगे, एक और दो, इसी जगह फिर से बनाएंगे सेम प्लेस पर, तो यहाँ पर देखिए ट्रिपल क्रोशिया भी हमारे उसी तरह से है, पहला थोड़ा छोटा है, फिर थोड़ा बड़ा है, फिर उससे थोड़ा सा बड़ा है। इसके बाद हमने तीन बार धागा लेना है। फिर से देखिए एक दो तीन। अभी देखिए हमने पांच बार, पांच जो जो स्काई कलर के हैं पांच में बना लिया है। ये पहला, ये दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, और ये सिक्स्थ वाला है, ये सेंटर वाला है। तो जब हम सेंटर वाले में आएंगे तब हमने एक दो तीन बार धागा लेना है। तीन बार धागा लेकर ये सिक्स्थ सिंगल क्रोशिया जो है स्काई कलर का इसमें बनाना है। अभी देखिए क्रोशिया के ऊपर पांच फंदे हैं, पहले हमने दो निकाल दिए, फिर दो निकाल दिए, फिर दो निकाल दिए, फिर हमने दो से एक किया, एक दो तीन। इसी जगह फिर से बनाएंगे, पांच फंदे हैं, दो दो करके निकाल देंगे इस तरह से। इसके बाद हम एक चेन लेंगे सेंटर में, एक दो तीन, दो बार हमने बना लिया। अब दो बार इसी जगह और बनाएंगे, पांच फंदे हैं इस तरह से, एक दो तीन, एक दो तीन। तो सेम चेन में मैंने ये फोर्थ बनाया, ट्रिप आ, तीन बार धागा लेकर। ये देखिए सेंटर वाला जो सिक्स्थ सिंगल क्रोशिया था स्काई कलर का, उसमें हमने चार बनाई है स्टिच। इसके बाद एक और दो बार धागा लिया, ट्रिपल क्रोशिया बनाना है, तीन बनाने हैं यहाँ पर, यहाँ तीन ट्रिपल क्रोशिया बनेंगे, फिर यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया बनेंगे, फिर यहाँ पर दो हाफ डबल क्रोशिया बनेंगे, फिर दो सिंगल क्रोशिया बनेंगे, फिर एक सिंगल क्रोशिया बनेगा, जैसे इस साइड बने हैं। तो अब हमने दो बार धागा लिया, नेक्स्ट स्टिच में इस तरह से चार फंदे हैं, दो निकाल दिए, फिर दो निकाल दिए, दोबारा से बनाती हूँ। ये देखिए दो निकाल दिए, फिर दो निकाल ले, फिर दो निकाल ले, एक और दो। तो अब यहाँ पर देखिए हमने जो डबल क्रोशिया बनाए थे या ट्रिपल क्रोशिया बनाए थे, पहले इनकी हाइट बढ़ती गई थी, ये तीन डबल क्रोशिया हैं, पहले वाला छोटा है, तो अब इनकी घटती जाएगी, तो उसी से हमारी प्रॉपर शेप आएगी। तो अब देखिए हमने ये ट्रिपल क्रोशिया बनाया है, अब थोड़ा सा बनाना हमने यहीं पे दो और बनाने हैं, तो थोड़ा सा हल्का सा हाथ रखेंगे, थोड़ा छोटा, मतलब थोड़ा सा छोटा बनाया, दो बार धागा लिया, नेक्स्ट थोड़ा और छोटा बनाएंगे। देखिए तीनों का फ़र्क देखिए आप। इसके बाद एक बार धागा लिया, यहाँ पर हमने तीन डबल क्रोशिया बनाने हैं, सेम उसी तरह से। पहला थोड़ा बड़ा रहेगा, इसी जगह दो बार और बनाना है, दूसरा थोड़ा छोटा रहेगा, तीसरा और छोटा हो जाएगा, देखिए तीन बना लिए, यहाँ पर डबल क्रोशिया धागा लिया, यहाँ पर दो बार हाफ डबल क्रोशिया करेंगे। पहला हाफ डबल क्रोशिया थोड़ा सा बड़ा है, फिर धागा लिया, इसी जगह फिर से बनाया, ये थोड़ा सा छोटा हो गया। फिर यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बनाने हैं दो, एक, एक और दो, ये लास्ट है यहाँ पर एक सिंगल क्रोशिया। तो यहाँ से आप देखिए ये सेंटर में जो हमने चेन ली है, चेन तक हमारे ये तेरह होते हैं जो स्टिच हैं, ये वाले पांच छोड़कर। तो ये वाले पांच छोड़ दें आप। ये देखिए ये पहला हमारा ये स्काई कलर के ऊपर ये वाला हमारा एक सिंगल क्रोशिया, उसके बाद दो सिंगल क्रोशिया, तीन, दो हाफ डबल क्रोशिया पाँच, तीन है हमारे डबल क्रोशिया आठ हो गए, तीन ट्रिपल क्रोशिया ग्यारह, और दो ये चेन तक ये दो हमारे जो तीन बार धागा लेकर हमने बनाया है, तो तेरह इस साइड है, तेरह इस साइड है, और ये पांच यहाँ पर है हमारे, ये पांच डबल क्रोशिया के ऊपर वाले। तो अब देखिए किस तरह से इसके बाद बनाना है। ये हमारा एक इस तरह से बन गया। आप चाहे तो इसे इस तरह से भी रख सकते हैं। मैंने लास्ट जो है स्लिप स्टिच की एक रो बनाई है। स्लिप स्टिच की रो बनाने के लिए देखिए स्लिप स्टिच बनाने से पहले मैं आपको बता देती हूँ, ये लास्ट देखिए यहाँ पर दो सिंगल क्रोशिया, ये लास्ट हमारा सिंगल क्रोशिया एक। तो इससे पहले मैं आपको एक बात बता देती हूँ, ये तो है जो छोटा थोड़ा फैदर बनाना है। अगर आपने बड़ी ड्रेसेस के लिए बनाना है जैसे नौ दस ग्यारह बारह के लिए, तो फिर आप इस तरह से थोड़ा सा बड़ा फैदर बनाएंगे। उसके इस फैदर को बनाने के लिए, देखिए इस फैदर को बड़े वाले को बनाने के लिए आपने इतना तो बनाना है, तो उसके बाद आपने एक सिंगल क्रोशिया की रो बनानी है। तो पहले मैं ये वाला कंप्लीट कर देती हूँ, उसके बाद मैं इतना बना लूँगी, फिर से फिर आपको ये बता दूँगी कि बड़ा आपने किस तरह से बनाना है। तो यहाँ तक मतलब सेम बनना है, ये वाला और ये वाला बड़े वाला। अब देखिए इसको हमने कंप्लीट किस तरह से करना है। ये पहला हमारा जो सिंगल क्रोशिया है ग्रीन कलर का, यहाँ पर मैंने स्लिप स्टिच किया, ये पहला स्लिप स्टिच है हमारा। इसके ऊपर मैंने मार्कर लगा दिया। देखिए पांच बनेंगे यहाँ पर, ये जो पांच डबल क्रोशिया थे इनके, ये सेकंड वाला आ गया। स्लिप स्टिच बनाते वक्त हर वक्त हर बार हम ये फंदा जो है ये थोड़ा इस तरह से लूज रखेंगे। क्रोशे के ऊपर जो फंदा है, ये तीसरा तीसरा बना लिया मैंने स्लिप स्टिच, और ये नेक्स्ट में बनाया, ये फोर्थ हो गया, फंदा देखिए लूज है, और ये फिफ्थ। पांच मैंने स्लिप स्टिच बना लिए, मार्कर वाला ये हमारा पहला था। इसके बाद ये मैंने आपको काउंट करके बताए थे, यहाँ तक ये हमारे तेरह हैं, तो तेरह बार इसके बाद हमारे स्लिप स्टिच आएंगे। इसके बाद फिर से काउंट कीजिए, ये फर्स्ट फंदा लूज है देखिए थोड़ा सा, सेकंड, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह और ये तेरह। तेरह स्टिच मैंने आपको काउंट करके दिखाए थे। लास्ट वाला ये जो है इसके ऊपर हमने तेरहवां बना लिया। अब ये सेंटर में जो एक चेन है, इस चेन में हमने इस तरह से क्रोशिया हुक डालकर एक स्लिप स्टिच मैंने इसके ऊपर बनाया। इसके बाद तेरह इस साइड के काउंट करेंगे। ये फर्स्ट है, ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह और ये तेरह। ये मैंने आपको काउंट करके दिखाए हैं, आपके स्टिच कम या ज़्यादा ना हो। तेरह इस साइड, तेरह इस साइड, पाँच ये हैं। तो अब ये हमारा फर्स्ट था। अब हमने इसको इस तरह से निकाल लेंगे, यहाँ पर धागे को काट दें। अब हमने लास्ट बनाना है, तो लास्ट किस तरह से बनाना है, इस तरह से हमारी चेन है। अब ये लास्ट यहाँ पर ये पहला जो है, यहाँ पर ये चेन है, इस चेन के ऊपर मेरी चेन आ जाएगी इस तरह से, इस धागे से। तो इस धा इसके ऊपर आएगी तो हमने नेक्स्ट में हमने बनाना है। ये देखिए नेक्स्ट चेन में फंदे में चेन में हमने क्रोशिया को डाला, जहाँ पर हमने ख़त्म किया है। उसके बाद ये पहले वाले को छोड़कर जहाँ पर मैंने मार्कर लगाया था उससे नेक्स्ट वाले में हमने इस तरह से निकाल लिया। ये देखिए ये जो नीचे चेन है फर्स्ट वाली, इसके ऊपर ये वाली चेन आ जाएगी बनकर। देखिए यहाँ से एक साइड बन गई। अब हमने यहाँ यहीं से निकालना है, यहाँ से ये देखिए ये हमारा धागा है, यहाँ आपको दिखेगा। ये देखिए ये मार्कर के ऊपर हमारा ये वाली जो चेन आएगी, ये देखिए इस साइड से मैं आपको धागा दिखाती हूँ, इस तरह से निकालना। अब ये जो चेन है इसके इस साइड से हमने धागा लिया और ये चेन में हमने चेन के सेंटर में देखिए यहाँ से हमने ये धागा निकाल लेना है। तो जो मार्कर के ऊपर हमारी चेन थी उसके ऊपर हमारी ये चेन बन गई। ये देखिए, ये देखिए मार्कर के ऊपर ये हमारा हमने चेन बनाई है। बस अब इसको आप निकाल लें, इसको आप इस साइड एडजस्ट कर लें।
तो ये हमारा एक फैदर तैयार हो गया। तो अब मैं आपको ये बता देती हूँ, पहले मैं इतना बना लूँ जितना मैंने आपको बताया था, उसके बाद बताती हूँ ये बड़ा हमने किस तरह से करना है। तो अब ये बड़ा बनाएंगे। बड़ा बनाने के लिए देखिए मैंने आपको बोला था स्लिप स्टिच से पहले तक हमने ये बना लिया। अभी ये वाला जो हमने फैदर बनाया है तो ये स्लिप स्टिच के लास्ट में बनाई थे, उससे पहले तक मैंने बना लिया। यहाँ पर देखिए दो सिंगल क्रोशिया हैं, फिर ये लास्ट में एक सिंगल क्रोशिया है। इसके बाद हमारे पास ये पांच बार सिंगल क्रोशिया है ग्रीन कलर का। अब हमने बस बड़े वाले में हमने क्या किया है, ये पांचों के ऊपर हमने दो दो बनाई है, तो पांच के ये दस बना देंगे। ये पहले वाला जो है इसके ऊपर हमने सिंगल क्रोशिया बनाना है दो बार, लेकिन पहले देखिए हम स्लिप स्टिच से ज्वाइन करेंगे। ये लास्ट एक सिंगल क्रोशिया बनाया स्काई के ऊपर। अब यहाँ पर ये पहला जो सिंगल क्रोशिया है यहाँ पर मैंने ज्वाइन किया इस तरह से, एक चेन ली, चेन ली, इसको ऐसे खींच लिया हमने। इसी जगह मैं पहला सिंगल क्रोशिया करूँगी जहाँ ज्वाइन किया है। तो ये जो ग्रीन कलर का सिंगल क्रोशिया है यहाँ पर मैंने दो सिंगल क्रोशिया बनाने हैं, एक बनाया एक और बनाया। फिर नेक्स्ट में ये है, यहाँ पर एक बनाया एक और बना लेंगे। फिर नेक्स्ट में एक, एक और, फिर नेक्स्ट में एक, एक और, ये फोर्थ है हमारा और ये फिफ्थ सिंगल क्रोशिया है। यहाँ पर फिर से हम एक और एक और, बस बड़े वाले में हमने पांच जो थे यहाँ पर उनके ऊपर ये दस बना लिए। अब इसके बाद यहाँ से सभी के ऊपर एक एक हमने बनानी है, सिंगल क्रोशिया बनाना है। देखिए इसके बाद ये पहला हमारा जो स्टिच है इसके ऊपर हमने एक बनाया, फिर नेक्स्ट के ऊपर ये सेकंड बनाया, फिर नेक्स्ट थर्ड, नेक्स्ट फोर्थ, ये fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth, ये दस बन के, ये ग्यारहवा, ये बारहवां बनाया हमने और ये तेरह। तेरह हमारे पास जब हमने बनाया था तो तेरह हमारे पास इस साइड थे, तेरह इस साइड थे, यहाँ पर हमारे पास ये पाँच थे। बस यहाँ पर भी ये तेरह इस साइड आएंगे, तेरह इस साइड आएंगे, ये पाँच के हमने बस दस बनाए हैं, इतना आप ध्यान रखें। अब ये सेंटर आ गया, सेंटर में देखिए यहाँ पर भी एक सिंगल क्रोशिया करेंगे, ये चेन में इस तरह से डाल के सिंगल क्रोशिया किया। इसके बाद फिर तेरह बार बनाऊंगी मैं, तो मैं बना के दिखाती हूँ। पहला हमारा ये है, एक सिंगल क्रोशिया, और ये लास्ट देखिए, ये तेरहवा मैंने बना लिया सिंगल क्रोशिया। ये पहला जो सिंगल क्रोशिया है इसकी चेन में स्लिप स्टिच से ज्वाइन किया। ये जो ज्वाइन किया है ये पहला हमारा स्लिप स्टिच है। ये इसी के ऊपर लास्ट में हमने जो धागे के साथ चेन बनानी है इसी के ऊपर बनाएंगे। तो अब इसके बाद जितने भी मेरे पास चेन है सभी के ऊपर मैं इस तरह से स्लिप स्टिच बनाते जाऊंगी। स्लिप स्टिच बनाते वक्त हम ये फंदा लूज रखेंगे थोड़ा, ताकि यहाँ पर खिंचाव ना आए इस तरह से। तो सभी के ऊपर बनाकर ये सेंटर में देखिए, सेंटर में जो एक हमने यहाँ पर बनाया है उसके ऊपर भी बनाएंगे। तो इसके बाद फिर इस साइड आएंगे। तो बना के आती हूँ मैं। तो ये लास्ट मेरी चेन है, ये तेरहवीं मेरी चेन है। जैसे हमने उसमें इस छोटे वाले में बनाया था, तेरह इस साइड आए, इसमें तेरह इस साइड आए थे, तेरह इस साइड, सेंटर में पाँच थे। इसमें तेरह इस साइड है, तेरह इस साइड है, सेंटर में दस है जो हमने दो दो बनाए थे। तो अब हमने इस तरह से तेरहवीं चेन में डाल के इस तरह से निकाल लिया। लास्ट हमने तेरहवीं चेन में बनाया। इसके बाद देखिए यहाँ पर हमारा फंदा है। अब ये जो मार्कर के ऊपर चेन है, इस चेन की जगह पर इससे हम जो चेन बनाएंगे वो आ जाएगी इस तरह से। तो अब हमने इससे नेक्स्ट वाली चेन में मार्कर के जो नेक्स्ट चेन है उसमें हमने क्रोशिया को डालकर इस धागे को निकाल लिया इस तरह से। ये देखिए मार्कर के ऊपर ये हमारी चेन आ गई। अब ये जो सेंटर यहाँ ये चेन है लास्ट वाली जिसमें हमने बनाया था, इस साइड से हमने धागा लिया एक, और ये हमने चेन का चेन के सेंटर में से निकाल लिया। इस धागे को इसमें से निकाल देंगे। तो ये मार्कर के ऊपर जो चेन थी उसके ऊपर मैंने चेन बना दी, तो हमारे स्टिच उतने ही रहे हैं ये। अब इसको आप इस साइड एडजस्ट कर लें। ये देखिए ये मार्कर ये मार्कर वाली चेन थी, उस चेन के ऊपर ये मेरी चेन आई। ये देखिए जो अभी हमने धागे के साथ बनाई। तो ये छोटा फैदर और ये उससे बड़ा फैदर। तो एक हम बिल्कुल छोटा फैदर भी बनाएंगे जो जीरो एक दो तीन में आप लगा सकते हैं। ये देखिए ये तीनों फैदर का साइज़ देखिए, अब तीनों का साइज़ डिफरेंट है। तो ये किस तरह से बनाना है, तो ये छोटे वाला मैं आपको ये फिर से येलो के ऊपर दिखाती हूँ, क्योंकि बीच वाला ब्लू आपको दिखेगा नहीं, प्रॉपर स्टिच नहीं दिखेंगे डार्क कलर के कारण। तो अब मैंने यहाँ पर पांच चेन लिए, पांच चेन लेकर इस तरह से इसे निकाल लिया, एक चेन ली। यहाँ पर यहाँ हमने हाफ डबल क्रोशिया किए थे, यहाँ पर हमने सिंगल क्रोशिया करना है। ये एक सिंगल क्रोशिया, दो, तीन, ये देखिए यहाँ पर मैंने ग्यारह सिंगल क्रोशिया बना लिए। ये हमारा ग्यारहवां सिंगल क्रोशिया है, ये इलेवेंथ है। कंप्लीट हमने स्काई से करना है। यहाँ थोड़ा शॉर्ट में बताऊंगी मैं आपको, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। बिल्कुल जैसे हमने ये फैदर बनाया है उसी तरह से हमने बनाना है। ग्यारहवां स्टिच है जो हमने स्काई के साथ कंप्लीट किया। अब इन दोनों धागों को साथ रखेंगे। अब हमने यहाँ पर डबल क्रोशिया करना है। धागा लिया और यहाँ पर जो हम डबल क्रोशिया बनाएंगे ज़्यादा बड़े बड़े नहीं बनाएंगे, थोड़ी छोटी हाइट के बनाएंगे क्योंकि फैदर हमने छोटा बनाना है। एक बनाया, ये दो, तीन, चार और पाँच। पाँच बनाने के बाद ये दोनों धागे काट देंगे। अब इसके बाद देखिए ये हमने पांच बना लिए डबल क्रोशिया। डबल क्रोशिया मैंने आपको बताया थोड़े छोटे बनाने हैं। अब पहला जो सिंगल क्रोशिया है उस सिंगल क्रोशिया की चेन में हमने ये सिंगल क्रोशिया बनाया स्काई कलर से। तो स्काई कलर के यहाँ पर ग्यारह सिंगल क्रोशिया आएंगे, बना के मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए ग्यारह सिंगल क्रोशिया मैंने बना लिए स्काई कलर के। तो इतना मैं पहले ब्लू कलर से बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये हमारा ग्यारहवां सिंगल क्रोशिया है येलो कलर, इसके ऊपर हमने बनाना है, लेकिन कंप्लीट हमने इस स्टिच में डाल के करना है जैसे यहाँ पर किया था। तो पहले मैं डार्क ब्लू के ऊपर बना लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। देखिए ब्लू के ऊपर मैंने बना लिया। ये हमने इलेवेंथ वाला सिंगल क्रोशिया ये ब्लू के ऊपर बनाया। कंप्लीट हम करेंगे ग्रीन कलर से, सेम जैसे हमने इसमें किया था उसी तरह से बनाना है। ये देखिए अभी हमने कंप्लीट नहीं किया तो नेक्स्ट में डालेंगे। यहाँ पर यहाँ पर अभी हमने डाला है, इसके बाद एक बार और यहाँ पर हमने सिंगल क्रोशिया बनाना है ग्रीन से, तो इस बात का ध्यान रखें आप। तो ये चेन में हमने क्रोशिया को डाला, ये सारे स्टिच इकट्ठे निकाल दिए। इसके बाद हमने इसके बाद हमने एक चेन ली और जहाँ पर अभी हमने क्रोशिया को डाला था चेन में, उसमें हमने पहला सिंगल क्रोशिया किया। तो यहाँ पर पांच मेरे पास डबल क्रोशिया है स्काई कलर के, पांच ये सिंगल क्रोशिया आएंगे। ये दो, तीन, चार और पाँच। देखिए पाँच के ऊपर पाँच हमने ग्रीन से बना लिया। अब आप ध्यान से देखिए किस तरह से बनाना है। ये देखिए सेम इसी तरह से बनना है, लेकिन स्टिच का मतलब हमने यहाँ पर तेरह बनाए हैं, तेरह ही यहाँ पर बनेंगे। किस तरह से देखिए पहले वाला जो हमारा ये स्काई कलर का सिंगल क्रोशिया है, इसमें हमने एक सिंगल क्रोशिया बनाया, एक स्टिच हो गया। यहाँ से काउंट करने स्टार्ट करेंगे, एक हो गया। अब नेक्स्ट वाले में दो सिंगल क्रोशिया किए, ये मेरे पास तीन हो गए। फिर नेक्स्ट नेक्स्ट वाले में हमने फिर से दो सिंगल क्रोशिया किए, तो ये पांच स्टिच हो गए। फिर धागा लिया, यहाँ पर हम तीन हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से धागा लिया, यहाँ पर दो और बनाने हैं, तो ये आठ हो गए मेरे पास स्टिच। फिर हमने धागा लिया, अब डबल क्रोशिया बनाएंगे तीन, दो फंदे निकाल ले, इसी जगह और बनाएंगे, एक बार और डबल क्रोशिया करेंगे। तो ये ग्यारह हो गए, यहाँ तक आठ थे, तीन ये ग्यारह हो गए। अब ये सेंटर वाला सिक्स हमारा स्काई कलर का है, यहाँ पर हमने ट्रिपल क्रोशिया बनाना है। दो बार धागा लिया, ये देखिए एक और ये दो, यहाँ पर दो बनाएंगे पहले, दो दो करके फंदे निकाल लेंगे। फिर इसके बाद फिर से दो बार धागा लिया, दो दो करके फंदे निकाल दिए। इसके बाद एक चेन ली, दो बार धागा लिया, दो बार मैं यहाँ पर और बनाऊंगी इस तरह से। इसके बाद देखिए मेरे पास ये पांच चेन बचती हैं। यहाँ पर देखिए अब हमने एक बार धागा लेना है और यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया बनेंगे, फिर एक बार धागा लेकर यहाँ पर तीन हाफ डबल क्रोशिया बनेंगे, फिर यहाँ पर दो सिंगल क्रोशिया, दो सिंगल क्रोशिया, फिर एक सिंगल क्रोशिया। तो मैं बना के दिखाती हूँ। तो अब फिर से देखिए तेरह इस साइड है, तेरह इस साइड है और ये पाँच यहाँ पर नीचे है हमारे पास स्टिच। अब ये पहली जो सिंगल ग्रीन कलर की चेन है, यहाँ पर मैंने स्लिप स्टिच बनाया, ये हमारा मार्कर वाला स्टिच है। ये देखिए अभी जो हमने चेन बनाई है ये वाली चेन है पहले, इसके ऊपर हमने लास्ट में धागे से चेन बनानी है। तो अब इसके बाद मैं सभी के ऊपर स्लिप स्टिच बनाऊंगी। स्लिप स्टिच बनाते वक्त फंदे को इस तरह से थोड़ा सा धागे को लूज रखेंगे। तो मैं बना के दिखाती हूँ। सेंटर में जो चेन है यहाँ पर भी हम सेंटर में बनाएंगे एक स्लिप स्टिच। देखिए बिल्कुल चेन के साथ चेन मैच हो गई। तो तीनों तरह का देखिए फैदर मैंने आपको बना के दिखा दिया है। आप चाहें तो ये लास्ट रो स्लिप स्टिच की बना लें, नहीं बनाना चाहते तो नहीं भी बना सकते हैं। देखिए ये छोटा है, ये उससे बड़ा है और ये सबसे बड़ा। तो फैदर बनाने के बाद देखिए यहाँ पर हमने ब्लू कलर से बेसिक घेरा बनाना है। यहाँ पर मेरे पास पाँच नंबर laddu gopal जी की ड्रेस की चोली है। चोली के लास्ट में मेरे पास पच्चीस डबल क्रोशिया हैं, जिसमें से चौबीस डबल क्रोशिया मैं यूज़ करूँगी घेरा बनाने के लिए। और चार नंबर laddu gopal जी की जो चोली है उसके लास्ट में भी चौबीस डबल क्रोशिया होते हैं, ट्वेंटी फोर, तो उसका भी घेरा सेम जैसे हमने यहाँ इंक्रीज़ करना है पाँच नंबर में, चार का भी इंक्रीज़ सेम होना है। इसी तरह से आपने दो तीन का छः सात का इंक्रीज़ करना है, जैसे अभी मैं यहाँ पर करूँगी। और दो और तीन की छः सात की जो चोली है वो आप डिस्क्रिप्शन से देखकर बना लें। डिस्क्रिप्शन में जीरो से लेकर पंद्रह तक की चोली का लिंक दिया हुआ है, तो वहाँ से देखकर आप बाकी नंबर्स की बना लें। घेरा सेम इंक्रीज़ करना है हमने। तो ये ब्लू कलर में आपको प्रॉपरली दिखेगा नहीं, तो ये मैंने येलो कलर की चोली बनाकर रखी है। यहाँ पर मैं आपको इंक्रीज़ बता देती हूँ किस तरह से करना है, तो उसी तरह से फिर मैं यहाँ पर घेरा बना लूँगी। ये देखिए यहाँ पर देखिए हमने चोली को ज्वाइन किया, स्लिप स्टिच बनाकर आर्म होल वाली साइड आ गए। बैक साइड जो हमारा पहला डबल क्रोशिया है वहाँ तक मैंने ये स्लिप स्टिच बनाया है। अब इसके बाद मैंने यहाँ पर तीन चेन लिए, तीन चेन लेकर नेक्स्ट चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये एक बनाया, एक और बनाएंगे। तो स्टार्ट में यहाँ पर देखिए इसके ऊपर हमारी तीन की चेन होगी, एक डबल क्रोशिया इसको मानेंगे। इसके बाद मैंने दो बनाई, फिर नेक्स्ट चेन में एक बनाएंगे। और यहाँ पर जो डबल क्रोशिया फर्स्ट रो में जो डबल क्रोशिया बनाने हैं ये हमने थोड़े छोटे साइज़ के ही रखने हैं, ज़्यादा बड़े बड़े नहीं बनाएंगे ताकि हमारा फ्लैट सर्कल प्रॉपरली बने। तो राउंड को मैं इसी तरह से कंप्लीट करूँगी। हर सेकंड चेन में मैं दो डबल क्रोशिया बनाऊँगी। देखिए ये हमारा फर्स्ट एक, ये दो, एक दो, एक दो। तो रो देखिए कंप्लीट कर ली। लास्ट में मेरे पास दो डबल क्रोशिया आएंगे और ये हमारे पास शुरू में एक जो तीन की चेन है इसको एक डबल क्रोशिया काउंट करते हैं तो एक होगा ये लास्ट में। स्लिप स्टिच से ज्वाइन किया, एक दो और तीन चेन लिए। नेक्स्ट में हम एक बनाएंगे, फिर ये जो नेक्स्ट है यहाँ पर हम दो बनाएंगे। फिर देखिए ये एक, फिर ये दो हैं, पहले वाले के ऊपर एक बनेगा, दूसरे के ऊपर एक, ये थर्ड वाले स्टिच के ऊपर तीन बन, आ, दो बनेंगे। ये देखिए एक बनाया, फिर नेक्स्ट में एक बनाया, अब यहाँ पर थर्ड चेन में दो बनाऊंगे। तो इसी तरह से राउंड कंप्लीट करूंगी। हर थर्ड चेन में हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे और राउंड को कंप्लीट करेंगे। देखिए एक एक दो, एक एक दो। तो राउंड देखिए कंप्लीट कर लिया। ये देखिए यहाँ पर हमने दो बनाए हैं, एक एक दो, एक एक दो, और यहाँ पर सेंटर में हमने एक चेन स्किप की थी। ये देखिए ये सेंटर वाली जो चेन है ये मैंने स्किप की है, तो मैंने ये चौबीस डबल क्रोशिया यूज़ किए थे घेरा बनाने के लिए। अब यहाँ पर देखिए स्लिप स्टिच से राउंड को ज्वाइन किया, इसके बाद एक दो तीन चेन लिए। अब देखिए हर फोर्थ चेन में हमने इंक्रीज़ करना है, तो ये पहला डबल क्रोशिया हो गया, फिर नेक्स्ट में बनाया सेकंड चेन, ये सेकंड हो गया, फिर नेक्स्ट में थर्ड, अब ये फोर्थ है। फोर्थ चेन में मतलब दो जो हमने इंक्रीज़ किए होते हैं इस साइड वाला जो स्टिच है हर राउंड में उस स्टिच के ऊपर इंक्रीज़ करना है, एक बनाया एक और।
अब इसके बाद देखिए फिर नेक्स्ट में एक, फिर ये सेकंड चेन है एक, थर्ड चेन है एक, ये फोर्थ चेन है, यहाँ पर दो बार बनाएंगे। इसी तरह से राउंड को कंप्लीट करूँगी मैं। ये देखिए ये एक एक एक, फिर दो, एक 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 और फोर्थ में दो। नेक्स्ट राउंड में फिफ्थ में दो आएंगे, फिर सिक्स्थ में, फिर सेवन्थ में, फिर एट्थ में। तो आगे घेरा जो बेसिक घेरा है ये इसी तरह से आगे बढ़ेगा। इसी तरह से दो तीन में और इसी तरह से छः सात में आपने बनाना है। तो मैं बना के दिखाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए घेरा मैंने कंप्लीट कर लिया है। टोटल जो मैंने यहाँ से लेकर यहाँ तक राउंड बनाए हैं ग्यारह राउंड बनाए हैं, इलेवन। तो ये मैं आपको बता देती हूँ किस तरह से इंक्रीज़ किया है। ये देखिए ये हमारा फर्स्ट राउंड था, देखिए ये हमारा फर्स्ट राउंड है, यहाँ पर इंक्रीज़ है, उसके बाद एक है, फिर इंक्रीज़ है। तो फर्स्ट राउंड में देखिए दो इंक्रीज़ के सेंटर में एक स्टिच है, सेकंड में देखिए दो ये इंक्रीज़ है और ये इंक्रीज़ है, बीच में दो स्टिच हैं जो एक एक चेन में है। फिर देखिए ये इंक्रीज़ है, ये इंक्रीज़ है, थर्ड में तीन स्टिच है। तो जो हमारा राउंड है उतने ही हमारे स्टिच हैं दो इंक्रीज़ के सेंटर में। तो ये फर्स्ट, ये second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh. Eleventh round complete होने पर काउंट कीजिए। ये देखिए ये इंक्रीज़ है, इसके बाद देखिए ये चार स्टिच, चार आठ और ये तीन ग्यारह। तो ग्यारहवें राउंड में ग्यारह स्टिच है मेरे पास सेंटर में, जो दो इंक्रीज के सेंटर में है। चोली की मैंने किनारी बना दी है। अब लास्ट में देखिए यहाँ पर हम एक किनारी का राउंड बनाएंगे। इतना बनाने से ये देखिए अभी मेरे पास दस इंच का डायमीटर तैयार हुआ है। अब इसके बाद मैं एक छोटी छोटी किनारे का राउंड बनाऊंगी। तो यहाँ पर देखिए लास्ट में मैंने दो स्टिच बनाए हैं। दो स्टिच बनाने के बाद थर्ड चेन में हम इसे स्लिप स्टिच से ज्वाइन करेंगे। इसके बाद मैंने एक चेन ली, जहाँ पर मैंने ज्वाइन किया है वहीं पर फिर से एक बार हमने सिंगल क्रोशिया किया। इसके बाद मैंने तीन चेन लिए, तीन चेन लेकर ये सिंगल क्रोशिया के ऊपर वाले जो दो धागे हैं उनको लेकर मैंने फिर से सिंगल क्रोशिया किया। इसके बाद एक चेन स्किप की, नेक्स्ट में हमने सिंगल क्रोशिया से ही ज्वाइन किया। एक दो तीन चेन लिए, सिंगल क्रोशिया के ऊपर वाले दो हम धागे ले लेंगे और यहाँ पर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। एक चेन स्किप करेंगे, नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया करेंगे। तो इसी तरह से मैं कंप्लीट करूँगी। तो इतनी ड्रेस तैयार करने के बाद मैंने क्या किया है, एक मैंने बटर पेपर लिया है। बटर पेपर के ऊपर मैंने ये एक ड्राइंग तैयार की है और इस ड्राइंग के ऊपर मैंने इस तरह से sweater सिलने वाली जो मोटी सुई होती है उससे मैंने होल किए हैं। अब हम चोली का जो बिल्कुल सेंटर रखेंगे और इसका भी सेंटर रखेंगे। इस सेंटर को इस सेंटर में रख के इस तरह से इस ड्राइंग का एक मार्क ले लेंगे इसके ऊपर। मैंने इस तरह से इसका एक मार्क लिया है। अब बाज़ार में जो एम्ब्रॉयडरी वाली शॉप होती है वहाँ पर आप जाकर इस ड्राइंग को छपवा सकते हैं इस ड्रेस के ऊपर।
जब आप इसे इसके ऊपर रखेंगे तो दोनों साइड कोई ऐसे भारी चीज़ रखते हैं ताकि ये जो ड्राइंग है ये हिले ना। और एक बार आप इस तरह से प्रॉपर देख लें, बीच में होल होने चाहिए। उसके बाद हमने तो यहाँ पर सभी के ऊपर मैंने एक बार फिर से सुई चला दी है ताकि जब हम इसके ऊपर टैल्कम पाउडर डालेंगे तो उसका प्रॉपर मार्क आए नीचे। तो अब मैंने यहाँ पर इस तरह से हाथ रखेंगे दबा के, देखिए इसको एक बार फटाफट से आप इस तरह से घुमा दें। मैंने ये काम देखिए घर में ही बैठे बैठे किया है, आप मार्केट में जाकर इसको छपवा लें। अब हम इसे उठा देंगे, धीरे से उठाइए इसे। यहाँ पर देखिए एक मार्क मिल गया है मुझे, तो ये स्टिचिंग वाला जो मार्कर होता है ये मैं धीरे धीरे इसके ऊपर चलाकर एक आउटलाइन तैयार कर लूँगी, उसी के ऊपर मैं लेस लगाऊंगी। ये देखिए इस तरह से धीरे धीरे करिए आप ताकि ये मार्क यहाँ से हिले ना, इस तरह से। अब यहाँ पर देखिए एक हल्का सा मुझे मार्क मिल गया। अब इसके ऊपर मैं ग्लू गन से ये लेस लगाऊंगी। ये मैंने नगों वाली लेस ली है, बारीक वाली। ये देखिए कॉर्नर से लगाना मैंने इसे स्टार्ट किया है। थोड़ी थोड़ी लगाते जाएंगे और साथ ही उसके ऊपर लेस लगाते जाएंगे। ये ग्लू गन होती है, सूख बहुत जल्दी जाती है, तो आप थोड़ी थोड़ी लगाइए और साथ में इसे शेप देते जाइए। ये देखिए यहाँ तक लाकर मैंने इसे काट दिया है ताकि यहाँ पर प्रॉपर थोड़ा सा कॉर्नर बने। अब मैं इसे यहाँ पर ग्लू गन के हेल्प से गोलाई में लगाऊंगी। तो मैं फिर लगा के बताती हूँ आपको सारा। दोनों साइड देखिए मैंने लेस लगा दी है, लेकिन ग्लू गन से लेस लगाने में देखिए थोड़ी सी प्रॉब्लम आई, यहाँ पर थोड़ी सी एक्स्ट्रा लग गई है। तो इस साइड वाली जो है ये मैंने इससे लगाई है फैब्रिक ग्लू से।
तो दोनों में से आप किसी के भी साथ लगा सकते हैं। उसके बाद हमने इस तरह से फैदर रखने हैं, इनको हम सुई धागे के साथ एडजस्ट करेंगे। और फैदर मैंने इस तरह से नहीं रखे, देखिए इस तरह से नहीं रखे, इसकी मैंने ऊपर कोई ऐसे शेप की है, आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। मैंने देखिए एक दो तीन चार पाँच छः इस साइड, छः इस साइड, एक मैंने सेंटर में रखा है, एक मैंने ऊपर सेंटर में रखा है। अब इनको मैं यहाँ पर सुई धागे से यहाँ पर सिल दूँगी। फैदर आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा लगा सकते हैं। मैंने थोड़े से इस तरह से लगाए हैं ताकि ये बीच वाला पोर्शन दिखता रहे, इसलिए मैंने छः छः लगाए हैं। इसके बाद ये सेकंड रो यहाँ पर लगाएंगे। ये देखिए सेकंड रो हम इस तरह से लगाएंगे। मैंने देखिए इसके नीचे रखा है, देखिए इसको इसके नीचे रखा है। इस साइड देखिए चार हैं, इस साइड चार हैं, सेंटर में एक है। ये सूख जाए फिर मैं इसे इस, इसके साथ स्टिच कर दूँगी, फिर आपको दिखाती हूँ। और यहाँ पर जो इसकी चोंच है वो आप सुई धागे के साथ बना सकते हैं। तो अब मैं आपको ड्रेस कंप्लीट करके दिखाऊंगी। तो ड्रेस को देखिए मैंने कंप्लीट कर लिया। दोनों साइड मैंने एक सबसे छोटे वाला जो हमने फैदर बनाया था वो लगा दिया है और यहाँ पर मैंने सेंटर में स्टोन लगाए हैं, फैब्रिक ग्लू से मैंने लगाए हैं। और यहाँ पर देखिए लास्ट जो किनारे का राउंड था उसके ऊपर भी मैंने यही वाले स्टोन लगाए हैं और यहाँ पर मैंने सबसे छोटे वाले स्टोन लगाए हैं। और ये कलगी और चोंच के लिए मैंने ये लंबे वाला स्टोन यूज़ किया है। देखिए ये वाले स्टोन जो है ये मैंने यहाँ पर लगाए हैं। आप अपने हिसाब से भी ड्रेस को डेकोरेट कर सकते हैं। और इस ड्रेस को देखिए आप किसी भी नंबर में बना सकते हैं, इजीली बना सकते हैं। बस हमने एक फ्लैट बेस तैयार करना है, किसी भी नंबर में हमने बिना फ्रंट पोस्ट वाला बेस तैयार करना है। और उसके बाद हमने इस तरह से फैदर अटैच करने हैं। छोटी जो ड्रेस होगी उसमें ये छोटे वाले आप फैदर लगाएंगे, जो बड़ी ड्रेसेज है उसमें आप ये वाले फैदर यूज़ कर सकते हैं। और इसके साथ देखिए मैंने एक मैचिंग मुकुट की मुकुट भी बनाया है, इसकी वीडियो भी अपलोड हो जाएगी, तो आप इसके साथ मैचिंग बना सकते हैं kanha ji का ये मुकुट। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.